हेलो स्टूडेंट, मैं शाइन लूथरा। आज हम करेंगे क्लास एट का chapter number two linear equation in one variable की एक्सरसाइज 2.2, जिसका फर्स्ट क्वेश्चन है solve the following linear equation. जितनी भी नीचे हमें इक्वेशंस दे रखी है लीनियर इक्वेशंस, हमने इन सबको क्या करना है, सॉल्व करना है। मैं आपको बताना चाहूंगी ये क्लास एट का जो हमारी न्यू एडिशन आया है 2023-24, उसकी ये हमारी ये जो है ये न्यू बुक है, तो उसके अंदर हमारी ये एक्सरसाइज 2.2 है। ये सभी क्वेश्चन आप अपनी बुक के साथ मैच कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं question number one. X upon two minus one upon five equal है हमारा x upon three plus one upon four के। तो हम इसको सॉल्व करेंगे। तो पहले हम क्या करते हैं कि जो हमारे x वाले होते हैं हम उसको एक साइड पे कर लेते हैं। तो x अपॉन टू इधर ये प्लस का है तो इधर आके ये हमारा माइनस हो जाएगा। वन अपॉन फोर इधर प्लस का है, ये इधर माइनस का है तो इधर आके ये हमारा प्लस का हो जाएगा। ठीक है, अब हम इसको सॉल्व कर लेते हैं। एलसीएम लेंगे, इन दोनों का एलसीएम लेंगे तो सिक्स आएगा। उसके बाद क्या आएगा, नीचे वाले से डिवाइड ऊपर वाले से मल्टीप्लाई, तो हमारा आ जाएगा three x minus two x. इसी तरीके से फाइव और फोर का हम लेंगे एलसीएम तो ट्वेंटी और आ जाएगा नीचे वाले से डिवाइड और जो नंबर आएगा उसको ऊपर वाले से मल्टीप्लाई, तो हमारा आ जाएगा, इन दोनों को माइनस कर देंगे तो x upon six, five plus four, nine upon में ट्वेंटी। अब देखो ये यहाँ पे इसका डिवाइड हो रहा है, इधर आके इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो nine upon twenty into six, इसको हम कट कर देंगे टू से, टू थ्री जा, टू वन जा और टू जीरो, क्या आ गया नाइन अपॉन में टेन आ गया। नाइन को थ्री से हम मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन अपॉन में टेन। ये हमारे एक्स की वैल्यू आ गई। इसी तरीके से हमें जो है इक्वेशंस को सॉल्व करना है। सेकेंड है n upon n upon two minus three three upon four n plus five upon six n equal twenty one. अब ये हमारा एन है और यहाँ पे ये भी हमारा जो है ये एन दे रखा है, ये भी हमारे तीनों जो है वो एन दे रखे हैं। तो हम क्या करेंगे, इन तीनों को ही हमें क्या करना है, एक में प्लस का साइन है एक में माइनस का साइन है, तो हम तीनों का एलसीएम ले लेंगे, आ जाएगा हमारा ट्वेल्व। अगर हम तीनों का एलसीएम लेते हैं तो टू को ट्वेल्व से अगर हम डिवाइड करते हैं सिक्स, सिक्स को एन से मल्टीप्लाई करते हैं सिक्स एन, फोर को ट्वेल्व से डिवाइड करते हैं थ्री, थ्री को थ्री से मल्टीप्लाई करते हैं थ्री थ्री जा नाइन एन, प्लस सिक्स को ट्वेल्व से डिवाइड करते हैं टू, टू को फाइव से मल्टीप्लाई करते हैं टेन एन इक्वल ट्वेंटी वन। ठीक है, यहाँ पर आ गया हमारा ट्वेल्व, देखो ये हमारा प्लस का है और ये भी हमारा प्लस का है, तो क्या हो जाएगा ten plus six sixteen minus nine n equal twenty one, plus इस दोनों माइनस हो जाएंगे, क्या आ जाएगा seven n upon twelve equal twenty one. N जो है यहाँ <clears throat> इसके साथ यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे इसके साथ एन मल्टीप्लाई हो रहा है, इधर आके जो है वो रेसिप्रोकल हो जाएगा, तो आ जाएगा हमारा एन क्या आ जाएगा twenty one into seven upon twelve है तो ट्वेल्व अपॉन में सेवन हो जाएगा। तो सेवन वन जा सेवन, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स, तो एन आ गया हमारा थर्टी सिक्स। ठीक है, थर्ड है हमारा x plus seven minus eight upon three x equal seventeen upon six minus five upon two x. तो यहाँ पे जो हमारा फाइव प्लस सेवन है और साथ में हमारा यहाँ पे भी एक्स है और यहाँ पे भी एक्स है, तो ये जो एक्स है हमारा इधर आ जाएगा, ये हमारा जो है इधर ही है, देखो ये इक्वल के हमारे इधर ही है, तो एट एक्स अपॉन में थ्री हो जाएगा, ये माइनस है ये इधर आके प्लस हो जाएगा। ठीक है, अब ये देखो सेवनटीन अपॉन सिक्स, ये हमारा प्लस का इधर आके माइनस का हो जाएगा। यहाँ पे हम एलसीएम ले लेंगे, सिक्स आ जाएगा, नीचे वाले से मल्टीप्लाई और ऊपर वाले से डिवाइड करेंगे तो six x minus sixteen x plus fifteen x आएगा। ठीक है, अब यहाँ पे हम अगर इन दोनों का एलसीएम लेते हैं तो सिक्स आएगा और ऊपर आ जाएगा सेवनटीन माइनस फोर्टी टू। आपको ये करना आता होगा एलसीएम लेके प्लस माइनस, क्योंकि आपने जो है पहले की क्लासेस में सिक्स सेवन्थ में भी किया होगा। ठीक है, तो इसलिए मैं इसको ज्यादा डिटेल में नहीं बता रही, क्योंकि ये जो अब आप एट्थ क्लास में हो तो आपको एलसीएम लेके करना, ये सॉल्व करना आता ही होगा। तो यहाँ पर ये हमारा प्लस है, ये हमारा प्लस है, तो फिफ्टीन प्लस सिक्स कितना हो जाएगा, twenty one x minus sixteen x upon में सिक्स। सेवनटीन माइनस फोर्टी टू कितना हो जाएगा, माइनस ट्वेंटी फाइव अपॉन में सिक्स। माइनस क्यों आया आपको पता, क्योंकि बड़ी डिजिट के साथ माइनस का साइन है। दोनों को माइनस कर देंगे, ट्वेंटी वन माइनस सिक्सटीन करेंगे तो फाइव एक्स अपॉन में सिक्स आ जाएगा। तो यहाँ पे क्या है, minus twenty one twenty five upon में सिक्स है। तो यहाँ पर जो है हमारा एक्स निकालना है, तो ये इसके साथ यहाँ पर एक्स के साथ मल्टीप्लाई हो रहा है, तो इधर आके क्या हो जाएगा, रेसिप्रोकल हो जाएगा, सिक्स अपॉन में फाइव हो जाएगा। सिक्स से सिक्स कट जाएगा, फाइव वन जा फाइव, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, माइनस फाइव। ठीक है, नेक्स्ट है x माइनस फाइव अपॉन में थ्री और x माइनस थ्री अपॉन में फाइव दे रखा है हमें। तो यहाँ पर क्या होगा, ये जो हमारा x माइनस फाइव है और यहाँ पे x माइनस थ्री, तो ये हमारा इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा और ये इससे, देखो x माइनस फाइव हमारा मल्टीप्लाई हो जाएगा फाइव से, और ये जो हमारा x माइनस थ्री है ये हमारा मल्टीप्लाई हो जाएगा थ्री से, क्योंकि यहाँ पे इसके साथ डिवाइड हो रहा है, इधर आके मल्टीप्लाई हो जाएगा, यहाँ पे इसके साथ डिवाइड हो रहा है, इधर आके ये मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो फाइव को x से करेंगे तो फाइव एक्स, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, थ्री को x से करेंगे थ्री एक्स, थ्री थ्री जा नाइन। एक्स वाले अब अलग कर लो, फाइव एक्स इधर प्लस का है, इधर आके माइनस हो गया, ये हमारा माइनस नाइन है, इधर आके ये ट्वेंटी फाइव हमारा प्लस का हो गया, दोनों को माइनस किया टू एक्स आ गया, प्लस माइनस माइनस सिक्सटीन आ गया, एक्स इधर मल्टीप्लाई हो रहा है, इधर आके डिवाइड हो जाएगा, क्या आ जाएगा एट, एक्स आ गया हमारा एट।
ठीक है, अब हम देखेंगे five three t minus two upon four minus two t plus three upon three equal two upon three minus t. तो यहाँ ये हमारा टी है, इधर भी हमारे टी वाले हैं, तो पहले हम इसको इधर ले आएँगे। Three t minus two upon में four minus two t plus three upon में थ्री, और ये इधर माइनस का है ना, तो इधर आके क्या हो जाएगा, ये प्लस का हो जाएगा टू अपॉन में थ्री। अब हम फोर और थ्री का एलसीएम लेंगे तो हमारा आएगा ट्वेल्व। फोर को जब हम थ्री, ट्वेल्व से डिवाइड करेंगे तो थ्री आएगा ना, फोर थ्री जा ट्वेल्व, और थ्री को हमने ऊपर वाले डिजिट से अब ऊपर जो हमें दे रखा नंबर इससे हमने मल्टीप्लाई कर देना। इसी तरीके थ्री फोर जा ट्वेल्व होता है तो फोर को हमने ऊपर इससे क्या कर देना है, मल्टीप्लाई कर देना है। ठीक है, इसके नीचे वन मान लेंगे, वन को ट्वेल्व से डिवाइड करेंगे ट्वेल्व, ट्वेल्व को टी से मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेल्व टी आ जाएगा, अपॉन में इक्वल में आ जाएगा टू अपॉन में थ्री। अब हम यहाँ पे मल्टीप्लाई कर लेते हैं, थ्री को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो नाइन टी, थ्री को टू से मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स, फोर को टू से एट, फोर को थ्री से करेंगे मल्टीप्लाई, फोर थ्री जा ट्वेल्व प्लस ट्वेल्व टी आ जाएगा हमारा इक्वल में टू अपॉन में थ्री। अब जो ये इसके साथ जो हमारे नीचे ट्वेल्व डिवाइड हो रहा है वो इसके साथ यहाँ पे आके मल्टीप्लाई हो जाएगा और ये कट जाएगा, थ्री वन जा थ्री, थ्री फोर जा ट्वेल्व और फोर टू जा एट बन जाएगा ये हमारा। ठीक है, अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, जो हमारे टी वाले हैं उनको हम अलग करेंगे, जो वेरिएबल वाले हैं हमारे। तो यहाँ पर हमारा आ जाएगा, ये हमारा नाइन टी है और इसके साथ ये हमारा ट्वेल्व टी है। इन दोनों को पहले हम प्लस कर लेंगे, ट्वेल्व और नाइन को हम प्लस कर लेंगे तो कितना वन आ जाएगा, twenty one t minus eight t. ठीक है, प्लस ट्वेल्व है और माइनस सिक्स है तो प्लस माइनस माइनस हो जाएगा। ठीक है, तो हमारा यहाँ पे ये क्या आ जाएगा, अच्छा ये हमारा माइनस का है ना, ट्वेल्व, फोर थ्री जा ट्वेल्व, प्लस माइनस माइनस हो गया था ना, तो ये माइनस का ट्वेल्व आएगा यहाँ पे, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएँगे और माइनस का ट्वेल्व और सिक्स हो जाएगा एटीन, इक्वल में फोर टू जा एट। ठीक है, अब यहाँ पर हमारा जो है ये टी है और ये टी, दोनों को माइनस कर देंगे तो थर्टीन टी, और यहाँ पे ये इसके साथ माइनस हो रहा है तो इधर किसके साथ प्लस हो जाएगा, तो थर्टीन टी, एटीन और एट को प्लस करेंगे ट्वेंटी सिक्स, ये मल्टीप्लाई हो रहे हैं, इधर आके ट्वेंटी सिक्स को थर्टीन से डिवाइड कर देंगे तो टी की वैल्यू आ जाएगी हमारी टू, टू जो हमारी इसकी वैल्यू आ गई। ठीक है, अब है हमारा m minus m minus one upon two equal one minus m minus two upon में थ्री, तो इसके नीचे हम मान लेंगे वन। ठीक है, और इसको, इसका जो हमारा है ये इधर हमारा क्या है, ये है इक्वल का साइन और ये है माइनस एम माइनस टू। तो हमारा जो ये है ना, इधर आके ये प्लस का हो जाएगा, एम अपॉन में वन मान लेंगे, minus m minus one upon में टू, ये हमारा जो है इधर आ जाएगा और ये प्लस का हो जाएगा, एम माइनस टू अपॉन में थ्री और वन जो है हमारा वो इधर चला जाएगा, वन तो हमारा इधर ही है, इक्वल वन हो जाएगा। ठीक है, अब हम इसका ले लेंगे एलसीएम। एलसीएम लेके आ जाएगा हमारा सिक्स, वन को सिक्स से क्या करेंगे डिवाइड, डिवाइड करके क्या आ जाएगा सिक्स, सिक्स को एम से मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स एम, टू को सिक्स से डिवाइड करेंगे तो थ्री, थ्री को एम से हमें क्या करना पड़ेगा अब मल्टीप्लाई। ठीक है, उसके बाद है हमारा प्लस थ्री टू जा सिक्स और टू को हमें इसके साथ मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, माइनस टू इक्वल वन। तो सिक्स एम का हमारा सिक्स एम आ जाएगा, माइनस थ्री को एम से करेंगे थ्री एम, थ्री को वन से करेंगे माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, टू को एम से करेंगे टू एम, टू को टू से करेंगे फोर, लेकिन प्लस माइनस माइनस का फोर आ जाएगा, वन इंटू सिक्स आ जाएगा। अब आ गया हमारा, हम जो एम वाले हैं इनको पहले प्लस कर लेंगे, ये सिक्स एम है, ये टू एम है, दोनों प्लस के हैं, तो ये हो जाएगा हमारा eight m minus three m, ये प्लस माइनस माइनस हो जाएगा तो हमारा वन आ जाएगा, सिक्स को वन से मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स, दोनों को हम माइनस कर देंगे तो फाइव एम, और इधर ये माइनस का इधर आके हमारा ये प्लस हो जाएगा तो five m seven m seven upon में फाइव, ये हमारी एम की वैल्यू आ गई। सेवन है हमारा, थ्री ब्रैकेट में टी माइनस थ्री है, फिर इक्वल फाइव, फिर ब्रैकेट में टू टी प्लस वन है। तो पहले हमें क्या करना होगा, इनको हम आपस में मल्टीप्लाई कर लेंगे, थ्री को टी से करेंगे थ्री टी, थ्री थ्री जा नाइन, फाइव को टू से करेंगे फाइव टू जा टेन टी और फाइव वन जा फाइव, ये हमारा आ गया। टी वालों को हम साइड में कर लेंगे, एक साइड थ्री टी, ये प्लस का है, इधर आके माइनस का हो जाएगा, ये हमारा प्लस ये फाइव है और ये माइनस का इधर आके हमारा प्लस का हो जाएगा, जाएगा seven t, nine plus five कितना हो जाएगा फोर्टीन, ये माइनस का आएगा क्योंकि बड़ी डिजिट के साथ माइनस है, तो ये टी हो गया और ये फोर्टीन माइनस सेवन हो गया, कट करके हमारा आ गया टू माइनस का, क्योंकि माइनस का भी साइन है तो माइनस टू जो है वो हमारी टी की वैल्यू आ गई। एट देखो, एट में भी हमें क्या करना है, पहले इनको ब्रैकेट ओपन कर लेंगे, फिफ्टीन को वाई से मल्टीप्लाई करेंगे, फिफ्टीन वाई, फिफ्टीन वाई और फिफ्टीन फोर जा क्या हो जाएगा हमारा, हम यहाँ लिख देंगे फिफ्टीन वाई। अब देखो फिफ्टीन फोर जा कितना हो जाएगा सिक्सटी, माइनस टू को वाई से करेंगे टू वाई, नाइन टू जा एटीन, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, फाइव को वाई से करेंगे फाइव वाई और फाइव सिक्स जा थर्टी इक्वल जीरो। ठीक है, ये वाई है, ये भी वाई है और ये भी वाई है, तो हम इसको क्या करेंगे, फिफ्टीन वाई और ये हमारा फाइव वाई, दोनों को प्लस कर देंगे क्योंकि दोनों प्लस के हैं, तो कितना आ जाएगा ट्वेंटी वाई, ठीक है। उसके साथ माइनस टू वाई लिख देंगे, माइनस का सिक्सटी, अब ये भी हमारा प्लस का, ये भी हमारा प्लस का है, तो क्या हो जाएगा thirty plus eighty forty eight equal zero. अब ये दोनों हमारे माइनस हो जाएंगे, ट्वेंटी में से टू वाई माइनस करेंगे एटीन वाई, दोनों को प्लस माइनस माइनस करेंगे, माइनस का ट्वेल्व इक्वल जीरो आ जाएगा। ये यहाँ पे मल्टीप्लाई हो रहा है, इधर आके क्या हो जाएगा डिवाइड हो जाएगा, यहाँ पे हमारा ये एटीन आ जाएगा, ठीक है। तो हो जाएगा हमारे किससे चला जाएगा सिक्स टू जा और सिक्स थ्री जा, तो y क्या आ गया हमारा टू अपॉन में थ्री आ गया, ठीक है। इसमें भी पहले हमें क्या करना पड़ेगा, ब्रैकेट ओपन कर लेंगे, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, फिफ्टीन जेड, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, टू नाइन जा eighteen z, minus minus plus eleven two जा ट्वेंटी टू, फोर एट जा थर्टी टू जेड, फोर, थर्टीन फोर जा माइनस फिफ्टी टू और माइनस सेवेंटी। ये भी जेड है और ये इसमें हम देख लेते हैं। अच्छा अभी हमारा इधर है ना, इसको हमें इधर भी लेके आना है। अभी पहले हम इसको सॉल्व कर लेते हैं, फिर हम इधर ले आएंगे। अब ये फिफ्टीन जेड है यहाँ पे और यहाँ पर है हमारा ये एटीन जेड, ठीक है। तो प्लस माइनस माइनस हो जाएगा तो क्या बचेगा थ्री जेड, और ये देखो ये प्लस का ये माइनस का, तो प्लस माइनस माइनस हो जाएगा तो क्या आएगा ट्वेंटी टू में से ट्वेंटी वन को माइनस करेंगे तो वन आएगा हमारा। बड़ी डिजिट के साथ प्लस का साइन है इसलिए हमारा ये पॉजिटिव वन आया है। इधर इसको सॉल्व कर लेते हैं, दोनों को हम माइनस कर देंगे। फोर्टी, थर्टी टू जेड है और ये है थर्टी टू जेड के साथ हमारा अभी नहीं होगा तो सिंगल है ना यहाँ पे, इसलिए थर्टी टू जेड का थर्टी टू जेड रहने देंगे और ये दोनों हमारे जो है माइनस माइनस प्लस हो जाएंगे और माइनस का सिक्सटी नाइन आ जाएगा। अब ये जो थर्टी टू जेड है वो हमारा इधर आ जाएगा, ये थ्री जेड है, ठीक है। अब ये जो हमने इसको मल्टीप्लाई किया माइनस किया था ना, ये माइनस का आएगा क्योंकि बड़ी डिजिट के साथ माइनस का साइन है इसलिए माइनस थ्री जेड आया। और ये हमारा माइनस का, ये इधर प्लस का, इधर भी ये इधर आके माइनस हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा माइनस का सिक्सटी नाइन है और ये प्लस का इधर आके ये माइनस हो जाएगा। बहुत ध्यान रखना पड़ेगा साइन का इसमें आपको। माइनस माइनस प्लस हो जाएंगे, थर्टी टू में थ्री प्लस करेंगे तो माइनस का थर्टी फाइव जेड आएगा। यहाँ पे भी माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो माइनस का सेवेंटी आएगा, माइनस से माइनस कट जाएगा, जेड आ जाएगा, सेवेंटी अपॉन में थर्टी फाइव आ जाएगा और आ जाएगा टू। तो जेड की वैल्यू आ जाएगी टू, थर्टी फाइव टू जा सेवेंटी, ठीक है। तो ये इसका आंसर हो गया। अब ये देखो ये हमारा एक डेसिमल वाला है। अब हमने इसको पहले इससे मल्टीप्लाई करना है। जब हम जीरो पॉइंट टू फाइव को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे ना तो हमारा वन आएगा, वन एफ। फिर जीरो पॉइंट टू फाइव को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस का जीरो पॉइंट सेवन फाइव आएगा। अब जीरो पॉइंट जीरो फाइव को जब टेन से मल्टीप्लाई करेंगे ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव को जो हम टेन से मल्टीप्लाई करेंगे, आप करके देख लेना, ज़ीरो पॉइंट फाइव एफ आएगा आपका। फिर ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव को जब नाइन से मल्टीप्लाई करोगे तो ज़ीरो पॉइंट फोर फाइव आएगा। ये ना आप कर करके देख लेना साइड में मल्टीप्लाई, मैं आपको एक इसका करके दिखा देती हूँ, ठीक है। जब आप टेन से मल्टीप्लाई करते हो, किसको करोगे, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव को जो है आपने टेन से जो है वो मल्टीप्लाई करना है, तो क्या है ये जीरो फाइव ही है, ठीक है। वैसे तो इसकी क्या है मेन वैल्यू जीरो फाइव है ना, तो जीरो फाइव से इसको मल्टीप्लाई कर दो, क्या आ जाएगा, टेन फाइव को जीरो से करोगे जीरो, फाइव वन जा फाइव, फिर जीरो को जीरो से करोगे जीरो, फिर जीरो को वन से करोगे जीरो, जीरो फाइव जीरो, और उसके बाद कितने डिजिट के बाद पॉइंट था यहाँ पे, यहाँ पे हमारा टू डिजिट के बाद पॉइंट था, तो हम इसको अगर टू डिजिट के बाद पॉइंट लगाते हैं तो हमारा यहाँ आएगा, ठीक है। वन टू डिजिट के बाद पॉइंट हमारा यहाँ आएगा ना, और पॉइंट से पहले जो जीरो होता है उसकी तो कोई वैल्यू वैसे भी नहीं होती, तो बचेगा क्या हमारा ये जीरो पॉइंट फाइव जो हमने यहाँ लिख दिया, ठीक है। तो इस तरीके से आप मल्टीप्लाई करके देख सकते हो। अब देखो हमारा ये एफ है और ये एफ है, हम जो है वन एफ और ये इधर प्लस का है ना, तो इधर आके ये माइनस का हो जाएगा जीरो पॉइंट, ये हमारा माइनस का है जीरो पॉइंट फोर फाइव, ये हमारा माइनस का, तो इधर आके ये प्लस का हो जाएगा। अब इन दोनों को माइनस करेंगे तो वन में से अगर जीरो पॉइंट फाइव माइनस करेंगे तो जीरो पॉइंट फाइव ही आएगा। अब इन दोनों को प्लस माइनस माइनस करेंगे तो जीरो पॉइंट थ्री जीरो आएगा, ठीक है। अब ये इसके साथ मल्टीप्लाई हो रहा है तो इसके साथ नीचे आके ये डिवाइड हो जाएगा। अब यहाँ पे देखो हमें क्या करना है, यहाँ से हम पॉइंट हटाएंगे, दो डिजिट है तो दो जीरो, यहाँ से एक डिजिट के बाद पॉइंट था तो एक जीरो बन जाएगा ये हमारा थ्री हंड्रेड अपॉन में फाइव हंड्रेड, दो जीरो से दो जीरो कट कर दो, एफ आ जाएगा हमारा थ्री अपॉन में फाइव। डिवाइड करके देखोगे अगर आपको डेसिमल में लाना तो जीरो पॉइंट सिक्स आंसर आ जाएगा दोनों को डिवाइड करके, ठीक है। तो यहाँ पे हमारी एक्सरसाइज टू पॉइंट फाइव जो है वो कंप्लीट हो जाती है। होपफुली आपको वीडियो हेल्पफुल लगा। वीडियो हेल्पफुल लगे तो प्लीज लाइक से सब्सक्राइब करें। Thank you.